ब्लॉक संसाधन व्यक्ति, जी हाँ, ब्लॉक संसाधन व्यक्ति की पोस्ट आ गई है हर ज़िले में, Uttar Pradesh के हर ज़िले में ये पोस्ट आउट कर दी गई है। तो उसको बोलते हैं block resource person, block resource person short में बोलते हैं brp. जी हाँ, इसकी पोस्ट आउट हो चुकी है। इसके बारे में बात करेंगे, ये क्या क्या काम होता है इनका और कैसे जो है क्या वेतन होता है, क्या योग्यता होती है, कौन-कौन लोग फॉर्म भर सकते हैं, इसके बारे में विस्तार से बात करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये जो वैकेंसी आई है ये Uttar Pradesh Social Audit की संग, संगठन जो है उसकी ओर से जारी की गई है। मैं आपको बता देता हूँ, उससे पहले भी वैकेंसी आउट की गई है जो है Social Audit के लिए, वो वैकेंसी चल रही है, उसकी तिथि अंतिम तारीख है। उसमें मैंने ये वीडियो बनाई थी एक, और उसमें सारे उसकी जानकारी दी थी। तो उसकी तिथि भी अंतिम तिथि जो है तीस तारीख है, तीस जनवरी। तो उस वीडियो को भी आप देख सकते हैं। और ये वैकेंसी उनसे हटके आई है। कहने का मतलब इस प्रकार से है जैसे अधिकारी की पोस्ट होती है, अधिकारी लेवल की जॉब है, ठीक है। तो ये क्या है, ये प्रत्येक जनपद स्तर पर यानी कि प्रत्येक जिले स्तर पर ये पोस्ट आउट की गई है। इसमें क्या है, ये प्रत्येक जो है ग्राम पंचायत में यानी कि प्रत्येक ग्राम पंचायत में Social Audit हेतु जो Social Audit किया जाएगा उसी, उसी के संदर्भ में ये पोस्ट जारी की गई है। तो Social Audit तो वैसे जो हर ब्लॉक से चार लोगों का चयन किया जाएगा वो भी करेंगे, और इनमें से जो अधिकारी लेवल का है ये इनके समझो एक प्रकार से इनसे ऊपर की पोस्ट होगी, ये भी ऑडिट का काम ही करेंगे अधिकारी लेवल लेवल पर, ठीक है। तो इसकी बात करते हैं, इसका वेतन कितना है, वेतन की बात करते हैं। वेतन तो इसका फिक्स तय नहीं किया गया है, लेकिन हाँ ऑडिट के हिसाब से इसका वेतन बताया गया है। जैसे कि व्यावसायिक शुल्क दो हज़ार रुपये, ठीक है, यानी कि प्रत्येक ग्राम पंचायत में जो Social Audit हेतु जो है व्यावसायिक शुल्क मिलेगा उसको दो हज़ार रुपये मिलेंगे, और व्यावसायिक यात्रा शुल्क पाँच सौ रुपये मिलेंगे। तो कहने का मतलब जिला स्तर की पोस्ट है ये, दो हज़ार रुपये व्यावसायिक शुल्क है और पाँच सौ रुपये व्यावसायिक यात्रा शुल्क मिलेगा उसको। अब ये कितने भी हो सकता है आगे बढ़कर, ऐसा नहीं है कि पच्चीस सौ रुपये है तो कितने Social Audit मिलेंगे एक महीने में, कितना कार्य होगा, कितनी बार यात्रा उसके गांव का दौरा होगा, हर दौरे पे उसको पाँच सौ रुपये दे जाएंगे, ये कहा नहीं जा सकता कितने दौरे लग जाए। तो बहुत अच्छी इसमें सैलरी है ये, मतलब ज़बरदस्त सैलरी है, ऐसी कोई बात नहीं है। और इससे एक बात हो रहा है, इससे जो Social Audit का कार्य है ये तो करना ही है, इससे अलावा भी इससे अन्य कोई कार्य भी लिया जा सकता है, ब्लॉक स्तर का कोई भी कार्य लिया जा सकता है जिसको इसको शुल्क भुगतान भी किया जाएगा, जो भी उनसे कार्य लिया जाएगा वो अलग एक्स्ट्रा कार्य भी लिया जा सकता है, इसमें इसका प्रावधान किया गया है। बात करते हैं ये किसका फॉर्म कौन-कौन भर सकते हैं, इसकी योग्यता क्या है।
तो पहले नंबर पर इसकी योग्यता है इंटर पास होना चाहिए, महिला हो या पुरुष हो, इंटर पास योग्यता पहली रिक्वायरमेंट। नंबर दो पर है जन समस्याओं से संबंधित मामलों में सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में जमीनी स्तर पर तीन वर्ष का अनुभव, ठीक है, सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में तीन साल का अनुभव इन्होंने मांगा है, ठीक है, एवं ग्रामीण योजनाओं की जानकारी रखता हो, ये दूसरे नंबर पर इनकी योग्यता है, ठीक है। अब तीसरी योग्यता इनकी है कंप्यूटर में प्रशिक्षण का प्रमाण पत्र, यानी कि आपने कंप्यूटर का कोर्स किया हो तीन महीने का या छः महीने का, उसका एक प्रमाण पत्र मिलता है, ठीक है, उसकी फोटो स्टेट लग जाएगी इसमें, तो वो प्रमाण पत्र होना ज़रूरी है, ठीक है, कंप्यूटर में यानी कि दक्ष होना ज़रूरी है। और एक योग्यता है इसकी, वह व्यक्ति उसी जनपद का निवासी हो, जो कोई व्यक्ति जिस ज़िले से भरता है, मान लिया कोई मेरठ से फॉर्म भरना चाहता है तो मेरठ ज़िले का ही निवासी होना चाहिए, ना कि गाजियाबाद से फॉर्म भरेगा वो, ठीक है, लखनऊ से भरेगा, अपने जनपद में ही फॉर्म भर सकता है अपने ज़िले के लिए, ठीक है। और उसकी आयु, आयु की बात करते हैं, एक जनवरी 2021 को 40 से पैंसठ वर्ष के बीच बीच जी हाँ, 40 साल से पैंसठ वर्ष के बीच में कोई भी व्यक्ति फॉर्म भर सकता है। पहले इसकी योग्यता 21 साल थी, मतलब एज की योग्यता, तो एज जो है बढ़ाकर 40 वर्ष कर दी गई है, ठीक है। उसके बाद इसके नेक्स्ट योग्यता क्या है, Social Audit का प्रशिक्षण प्राप्त, यानी कि जिसने Social Audit का प्रशिक्षण लिया हो पिछले साल या दो चार साल पहले कभी भी, तो अगर प्रशिक्षण प्राप्त किया हो, Social Audit के रूप में कार्य किया हो, ठीक है, अथवा Social Audit की प्रक्रिया में प्रतिभाग करने वाले, Social Audit होता है उसमें भाग लेने वाले को, या MNREGA jobcard dhari परिवार के सदस्यों को वरीयता प्रदान की जाएगी। तो मैंने तीन योग्यता भी बताई है, इन तीनों में से एक हो सकती है कोई भी, तो उसको प्राथमिकता मिल जाएगी, ठीक है। और आवेदन कहाँ जमा होंगे, आवेदन पत्र जिला विकास अधिकारी कार्यालय, तो अपने ज़िले के जिला विकास जिला विकास अधिकारी कार्यालय में जमा कर सकते हैं। और इसका जो अनुबंध होगा जॉब का 31 मार्च 2023 तक मान्य होगी। कहने का मतलब दो साल का कॉन्ट्रैक्ट बेस होगा, दो साल की ये जॉब होगी, उसके बाद इसका नवीनीकरण किया जाएगा। जैसे Social Audit की एक साल का होता है, ये दो साल की होगी इकतीस मार्च 2023 तक, तो दो साल के बाद इसका नवीनीकरण किया जाएगा। और उसके बाद बात करते हैं इसका आवेदन का जो फार्म है कहाँ से मिलेगा, जिला विकास अधिकारी कार्यालय से मिल सकता है, फ्री में मिलेगा, वहाँ से आप ले सकते हैं, या आप वेबसाइट से ले सकते हैं। वेबसाइट का मैं नाम लिख देता हूँ, आप वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसकी वेबसाइट है W W W dot social audit A U D I T social audit U P dot in. इस वेबसाइट पर जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं ब्लॉक संसाधन व्यक्ति का फॉर्म, ठीक है, उसमें मिल जाएगा आपको, दूसरे नंबर पर कॉलम मिल जाएगा ये, ठीक है, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और इसमें बताया गया है ब्लॉक Social Audit के कोऑर्डिनेटर की जो सेवाएं प्राप्त करने की व्यवस्था से पूर्णतः अलग होगी। ये जो व्यक्ति होगा, जो Social Audit कोऑर्डिनेटर होता है ना, उसका कार्य भी यही बताया गया है, लेकिन इसके उसके कार्य कार्य में भिन्नता होगी। इसमें जो है यह उससे अलग होगा व्यक्ति, ऐसा नहीं कि वही ऑडिट करेगा, ये उससे अलग पोस्ट है, ठीक है। ये इसके आदेश जो होंगे उच्च न्यायालय के अधीन होगा, ये जो सर्विस है उच्च न्यायालय के अधीन होगी। उसके बाद जो आवेदन आवेदन कहाँ पर जमा होंगे, पहले आवेदन जो है की प्रक्रिया थोड़ी, उसका फॉर्म ब्लॉक में से भी मिल जाता था, इसका फॉर्म ब्लॉक से नहीं मिलेगा। आप जो दो तरीके मैंने बताए वहाँ से ले सकते हैं। और ये कहाँ पर जमा होगा, जिला विकास अधिकारी कार्यालय में स्पीड पोस्ट से जमा होगा। जी हाँ, स्पीड पोस्ट, सारे डॉक्यूमेंट लगाने होंगे, हाई स्कूल इंटर सॉरी इंटर स्नातक वा, वाला और जो कंप्यूटर वगैरह जो भी इसमें मांगा गया है रिक्वायरमेंट है, वो सारे डॉक्यूमेंट लगाने होंगे। और स्पीड पोस्ट से आप भेज सकते हैं। भेजने का पता ही है, जिला विकास अधिकारी कार्यालय और ज़िले का नाम लिख देना है जिस ज़िले का है, ठीक है। अंतिम तिथि है इसकी तीस एक दो हज़ार इक्कीस। जी हाँ, तीस एक दो हज़ार इक्कीस में अंतिम तिथि है, तो इससे पहले पहले कार्यालय में पहुंच जाना चाहिए। और जो है ये आवेदन कैसे भरना है, यानी कि फार्म कैसे भरना है और क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगाने हैं, फार्म कैसे भरना है और डॉक्यूमेंट क्या-क्या लगाने हैं। अगर आप कमेंट करते हैं ज़्यादातर संख्या में कि हाँ हमें फार्म भरना है, तो मैं फार्म भर के भी दिखा दूंगा और क्या-क्या उसके साथ डॉक्यूमेंट लगेंगे, फ़ोटो सत्यापित होगा, ठीक है। जो उसका प्रक्रिया होती है, छोटी सी प्रक्रिया है, आसान है, कुछ नहीं, आसानी प्रक्रिया है। तो मैं इसके बारे में फार्म भर के आपको नेक्स्ट video में दिखा दूंगा अगर आप कमेंट करते हैं, ठीक है। वो फार्म भी मैं आपको दिखा दूंगा कि आ, मैं अपने ज़िले ज़िले में जाऊंगा, ज़िले स्तर से, और वहाँ से फार्म लेकर आऊँगा और आपको फार्म भर के दिखा दूंगा अगर आप कमेंट करते हैं तो। तो अगर इसमें कुछ रह गया हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। लगभग मैंने लगभग क्लियर कर ही दिया है, लगभग सारा मैन मैन तो हो ही गया है। तो आप अगर कुछ भी जानकारी चाहते हैं इससे संबंधित कुछ रह गया है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई करने का पूरा पूरा प्रयास करूंगा। और उसमें वैकेंसी उन्होंने अभी ये नहीं किया है कि कितनी पोस्ट है, ठीक है।
लेकिन हाँ, हर ज़िले में पोस्ट इसमें है, काफ़ी संख्या में पोस्ट है, ऐसे नहीं है उन्होंने ओपन नहीं किया है कि कितनी पोस्ट रहने वाली है। तो आप फार्म भरें, काफ़ी पोस्ट इसमें है, हर ज़िले में पोस्ट है, Uttar Pradesh के हर ज़िले में, ठीक है। और हाँ, बस ये था इसमें। तो ये पोस्ट थोड़ी अलग थी, ये मैंने इसके बारे में सारा जानकारी जो है आपको अवगत कराई दिया है सभी जानकारी से। और जो भी आपको समस्या आती है कमेंट में पूछ सकते हैं, और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का बटन दबा देना, और इससे हमारे चैनल से जुड़े रहिए, सब्सक्राइब करके घंटे का बटन दबाइए ताकि हम इसके बारे में पूरी अपडेट आपको दे सके। हम जो भी वैकेंसीज लाते हैं उसकी सारी अपडेट हम इसी चैनल पर देते हैं, तो सब्सक्राइब जरूर करिए और हम आपको पूरी जानकारी देते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।